नमस्कार विद्यार्थियों, हमारे YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। विद्यार्थियों, आज हम चर्चा करेंगे इक्यावन नंबर प्रश्न से हो गया विद्यार्थियों शुरुआत इसकी। इससे पहले हमने 50 नंबर तक के जो प्रश्न थे उनके ऊपर चर्चा कर ली थी और ये भी किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, जैसे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में पूछा गया प्रश्न है। जैसे भील समुदाय के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य किया जाता है? आग नृत्य, तेरहताली नृत्य, गैर नृत्य और चरी नृत्य। तो भील समुदाय के द्वारा कौन सा किया जाता है? तो इक्यावन नंबर का राइट आंसर जाएगा विद्यार्थियों क्या? गैर नृत्य। क्या चल जाएगा? गैर नृत्य चला जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, राजस्थान के किस जिले में दिलवाड़ा जैन मंदिर है? तो दिलवाड़ा जैन मंदिर कौन से जिले में स्थित है? भीलवाड़ा, हनुमानगढ़, टोंक, सिरोही, बताओ कहाँ पर है? तो यह है विद्यार्थियों सिरोही में। कहाँ पर है? सिरोही में। तो बावन नंबर जो प्रश्न है इसका राइट आंसर भी क्या जाएगा? तीन नंबर जाएगा। नेक्स्ट देखिए, हरणी महादेव मंदिर डैश दे रखा है में स्थित है, भीलवाड़ा में, चूरू में, बांसवाड़ा में और जैसलमेर में। ये भी कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में पूछा गया था, 2018 वाली वैकेंसी थी उसमें पूछा गया था। तो ये हरणी महादेव मंदिर कहाँ है? भीलवाड़ा, चूरू, बांसवाड़ा, जैसलमेर। तो राइट आंसर जाएगा इसका भीलवाड़ा। कौन सा जाएगा? भीलवाड़ा जाएगा। नेक्स्ट देखिए विद्यार्थियों, सालिम सिंह की हवेली और नथमल की जो हवेली है वो कहाँ पर स्थित है? बाड़मेर में, बीकानेर में, चित्तौड़गढ़ में या जैसलमेर में। तो चौवन नंबर का जो राइट आंसर जाएगा ये जाएगा जैसलमेर। सालिम सिंह की हवेली और नथमल की जो हवेली है विद्यार्थियों यह है जैसलमेर में। पचपन नंबर का जो प्रश्न है इसको देखिएगा, किलो और उसके शहरों जिलों के निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा मिलान सही ढंग से मेल नहीं खाता है? मतलब मेल नहीं खा रहा है। एक तरफ दे रखा शहर का नाम और एक तरफ दे रखा किला का नाम। जैसे तारागढ़ का जो किला है वो बूंदी, गागरोन का जो किला है वो झालावाड़, सोनारगढ़ का जो किला है वो जैसलमेर और कुंभलगढ़ का जो दुर्ग है वो उदयपुर। तो इसमें विद्यार्थियों पचपन नंबर का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा चार नंबर, क्योंकि कुंभलगढ़ उदयपुर में नहीं है, कुंभलगढ़ जो दुर्ग है वो है राजसमंद जिले में स्थित है, इसलिए ये गलत है, मेल नहीं खाता, नहीं पे ध्यान देना है। अगला जो प्रश्न है ये भी अच्छा लेवल का प्रश्न है, ये भी राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2018 में पूछा गया प्रश्न है। देखिएगा, सूची फर्स्ट दी हुई है और इधर दिया रखी सूची सेकंड। तो सूची फर्स्ट में तो दिया हुआ चित्रकारी शैली का नाम और सूची सेकंड में दिया हुआ चित्र के साथ मिलान करें, यानी चित्र दिए हुए हैं। तो एक तरफ दे रखा है नाथद्वारा शैली, किशनगढ़ शैली और नाथद्वारा शैली, जोधपुर शैली। इधर क्या दिया हुआ विद्यार्थी? डोला मारू, पिछवाई और बनी ठणी। तो और फिर नीचे चार विकल्प दे रखे हैं। तो इस छप्पन नंबर पर्सन का जो राइट आंसर जाएगा, पहली बात तो ये जाएगा चार नंबर। अब चार नंबर कैसे गया? देखिए विद्यार्थी, नाथद्वारा जो शैली है वहाँ पे जो चित्र बनाए जाते हैं वो बनाए जाते हैं पिछोई शैली में। किसमें बनाए जाते हैं? पिछोई। ए, एक मिनट, तो इसका चार नंबर राइट आंसर जाएगा और नाथद्वारा पिछोई से सुमेलित कर लो। किशनगढ़ विद्यार्थियों बनी ठणी बिल्कुल राइट है। और जोधपुर शैली में डोला मारू, क्या है? डोला मारू। नेक्स्ट देखिए सत्तावन नंबर का जो प्रश्न है इसको देखिएगा, बेणेश्वर मेले का आयोजन किस दिन किया जाता है? बेणेश्वर मेले का आयोजन किस दिन किया जाता है? तो सत्तावन नंबर का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा माघ पूर्णिमा को। माघ पूर्णिमा के दिन विद्यार्थियों बेणेश्वर मेले का आयोजन किया जाता है डूंगरपुर में, जहाँ सोम, माही और जाखम नदियों का संगम स्थल है, वहाँ पर ही इसका आयोजन होता है। आदिवासियों का कुंभ भी कहते हैं इसको विद्यार्थियों। नेक्स्ट देखिए अट्ठावन नंबर का जो प्रश्न है, विभिन्न नृत्य रूपों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चार विचार दिए हुए हैं। गुइदड़ नृत्य शेखावाटी क्षेत्र से संबंधित है, कच्ची घोड़ी में नकली घोड़ों का प्रयोग सम्मिलित है, राई और बुढ़िया कालबेलिया नृत्य के मुख्य पात्र है, तेरह ताली नृत्य कामड़ जनजाति की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। तो विद्यार्थियों अट्ठावन नंबर का जो राइट आंसर होगा वो तीन, राई और बुढ़िया कालबेलिया नृत्य के मुख्य पात्र होते हैं। आगे देखते हैं विद्यार्थियों, फिफ्टी नाइन नंबर का जो राइट आंसर जाएगा, माउंट आबू में निम्नलिखित में से कौन सा जैन मंदिर स्थित है? कामाख्या, दिलवाड़ा, महावीर और रणकपुर। तो 59 में जो राइट आंसर जाएगा वो दिलवाड़ा जैन मंदिर है। कौन सा? दिलवाड़ा जैन मंदिर माउंट आबू सिरोही में स्थित है। नेक्स्ट देखिए साठ नंबर का जो प्रश्न है इसको, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य गुजर या गुर्जर समुदाय से संबंधित है? आग, तेरह ताली, गेर और चरी। तो चरी नृत्य राइट आंसर चला जाएगा। साठ नंबर साठ नंबर का जो प्रश्न है उसका राइट आंसर क्या होगा विद्यार्थियों? फोर्थ नंबर। ठीक है, अब सिक्सटी वन नंबर का जो प्रश्न है इसको देखिएगा, ढंग से पढ़िएगा। मेले और जिले के निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? करणी माता का मेला बीकानेर जिला, रामदेवरा जैसलमेर, बेणेश्वर मेला बांसवाड़ा और केला देवी मेला करौली। तो विद्यार्थियों एक नंबर बिल्कुल राइट है, रामदेवरा जैसलमेर रुणेचा बिल्कुल सही है और फोर्थ नंबर केला देवी मेला करौली ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन जो बेणेश्वर या बेणेश्वर का जो मेला लगता है वो बांसवाड़ा में नहीं लगकर डूंगरपुर में लगता है। अभी मैंने चर्चा की विद्यार्थियों। तो 61 का जो राइट आंसर जाएगा वो क्या जाएगा? इसमें जो राइट आंसर होगा आपका तीन नंबर। क्या होगा? तीन नंबर, सी ऑप्शन राइट है। अब बासठ नंबर का प्रश्न को देखिएगा, निम्नलिखित सूची फर्स्ट विरासत लिखी हुई है एक तरफ सूची फर्स्ट में, सूची सेकंड में स्थानों के साथ उसका मिलान करना है। नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुने। सूची फर्स्ट में दे रखा है गजनेर महल, किराड़ू मंदिर और जग मंदिर, और सूची सेकंड में दिया हुआ बाड़मेर, उदयपुर और बीकानेर। तो इसको विद्यार्थियों आपको सुमेलित करना है कि कौन सा सुमेलित है। तो सिक्सटी टू को जब हम सुमेलित करते हैं विद्यार्थियों तो देखिए जो गजनेर महल है, गजनेर महल है विद्यार्थियों बीकानेर में, आपने अच्छी तरह पढ़ा है। और किराड़ू के जो मंदिर है वो है बाड़मेर में, और बचा जग मंदिर, जग मंदिर है उदयपुर में। तो ए ए में तीन, बी में वन और सी में टू, तो इस प्रकार राइट आंसर जाएगा इसका तीन नंबर। क्या जाएगा? तीन नंबर। किसमें दिख रहा है आपको ये जो जिस प्रकार से सुमेलित हो रहा है ये तीन नंबर में दिखाई दे रहा है। आगे देखिएगा सिक्सटी थ्री नंबर का जो प्रश्न है, कुंभलगढ़ दुर्ग के प्रमुख शिल्पी कौन थे? केशव दत्त, मंडन और चितयनन और हेमचंद्र। तो इसका जो राइट आंसर जाएगा सिक्सटी थ्री का दो, दो number D Mandan right answer होगा इसका। सिक्सटी फोर नंबर का जो प्रश्न है इसको देखिएगा, मंदिर और स्थान के निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? मेल नहीं खाता है। सास बहू का मंदिर टोंक में, कपिल मुनि का मंदिर कोलायत में, गोविंद देव जी का मंदिर जयपुर में और एकलिंग जी का मंदिर उदयपुर में। तो विद्यार्थियों सास बहू का मंदिर टोंक में नहीं होकर उदयपुर में है। कहाँ पर है? उदयपुर। तो 64 का जो राइट आंसर जाएगा वो एक नंबर जाएगा। क्या जाएगा? एक नंबर जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं विद्यार्थियों, आभानेरी मंदिर कहाँ स्थित है? सिरोही में, बारा में, दौसा में, सीकर में। तो विद्यार्थियों ये है विद्यार्थियों आभानेरी का जो मंदिर है वो है दौसा में। कहाँ पर है? दौसा में। 65 का जो राइट आंसर है वो तीन नंबर है। अब देखते हैं विद्यार्थियों सिक्सटी सिक्स में क्या जाएगा। सिक्सटी फाइव का राइट आंसर दौसा, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं। अब देखते हैं सिक्सटी सिक्स नंबर का जो प्रश्न है इसको, किस शहर के किले में जयबाण या जयवाना तोप को रखा गया है? तो जयवाना तोप, जयवान तोप जो है विद्यार्थी जयबाण भी कहते हैं, जयबाण या जयवान तोप को कहाँ पर रखा गया है? जैसलमेर, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर। तो इसको रखा गया विद्यार्थियों जयपुर में। कहाँ पर रखा गया है? जयपुर में। सिक्सटी सिक्स का राइट आंसर जाएगा दो नंबर। अब आता है सिक्सटी सेवन नंबर का जो प्रश्न है इसको देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा जिला पहले बोरासवाड़ा के नाम से जाना जाता था? टाटगढ़, अंबर और तारागढ़ या सोनागढ़। तो विद्यार्थी सिक्सटी सेवन का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा एक नंबर। तो बोरासवाड़ा के नाम से टाटगढ़ को जाना जाता था विद्यार्थी पहले। अब देखिएगा सिक्सटी एट नंबर का जो प्रश्न है, टेराकोटा मूर्तियां निम्नलिखित में से किससे बनाई जाती थी? सिरेमिका जैसी मिट्टी से, लकड़ी की कलाकृति से, लोहा अयस्क से और प्लास्टिक से। तो टेराकोटा की मूर्तियां किससे बनाई जाती थी? सिक्सटी एट का राइट आंसर जाएगा एक, सिरेमिका जैसी मिट्टी होती है उससे बनाई जाती थी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं सिक्सटी नाइन नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिए गए कोड के आधार पर प्रश्न का उत्तर दें। पहला जो कथन है विद्यार्थियों, निर्जला एकादशी ज्येष्ठ शुक्ल एकादशी को मनाई जाती है, गुरु पूर्णिमा आषाढ़ पूर्णिमा को मनाई जाती है, बड़ी तीज भाद्रपद कृष्ण तृतीया को मनाई जाती है। तो 69 का जो विद्यार्थियों वो जो राइट आंसर जाएगा वो क्या जाएगा?
इसका राइट आंसर जाएगा चार नंबर, यानी कि एक, दो और तीन पूरे ही सही है। निर्जला एकादशी जैस शुक्ल एकादशी को बिल्कुल सही है। गुरु पूर्णिमा आषाढ़ पूर्णिमा को मनाई जाती है, बिल्कुल ठीक है। और बड़ी तीज, तो इसका भी राइट आंसर क्या जाएगा, चार नंबर चला जाएगा। आगे देखते हैं सत्तर नंबर का जो प्रश्न है विद्यार्थियों, राणा कुंभा द्वारा निर्मित अचलगढ़ का किला किस स्थान पर स्थित है? तो अचलगढ़ का जो किला है वो किस स्थान पर स्थित है? राणा राणा कुंभा ने अचलगढ़ के जो किला बनाया था वो कहाँ बनाया? पाली में, आहोर में, सिवाना में और माउंट आबू में। तो सत्तर का राइट आंसर जाएगा माउंट आबू सिरोही। नेक्स्ट देखते हैं, सीताबाड़ी में किस जनजाति से संबंधित मेला लगता है? ग्रासिया, भीलमीणा, सहरिया और कालबेलिया। तो सेवेंटी वन नंबर का जो प्रश्न विद्यार्थियों वो सहरिया राइट आंसर जाएगा तीन नंबर। नेक्स्ट देखिए, ऊँट की खाल पर चित्रांकन किस कला शैली की विशेषता है? मेवाड़ शैली, मारवाड़ शैली, किशनगढ़ शैली या बीकानेर शैली? तो सेवेंटी टू का जो राइट आंसर जाएगा विद्यार्थियों वो जाएगा बीकानेर शैली। किसमें जाएगा? बीकानेर शैली। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने राजस्थान की बहुरूपिया कला को विदेशों में प्रदर्शित किया था? तो 73 का राइट आंसर है विद्यार्थियों एक, जानकी लाल भांड के द्वारा बहुरूपिया कला को विदेशों में भी इसने विदेश इंटरनेशनल लेवल पर काफ़ी ख्याति प्राप्त की इस व्यक्ति ने। नेक्स्ट देखिए 74 नंबर का जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से माना जाता है? कथकली, कुचिपुड़ी, कथक या भरतनाट्यम? तो 74 का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा विद्यार्थियों कथक। जो कथक शास्त्रीय नृत्य हैं उसकी उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से माना जाता है। नेक्स्ट देखिए विद्यार्थियों 75 का जो राइट आंसर जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सज्जनगढ़ उदयपुर, नाहरगढ़ अजमेर, मेहरानगढ़ जोधपुर और लोहागढ़ भरतपुर। तो कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो 75 में राइट आंसर जाएगा दो, नाहरगढ़ अजमेर। नाहरगढ़ विद्यार्थियों अजमेर नहीं होकर जयपुर में है। किसमें है? जयपुर में है। बाकी सज्जनगढ़ उदयपुर बिल्कुल राइट है, मेहरानगढ़ जोधपुर में ही है और लोहागढ़ का दुर्ग भरतपुर में मिट्टी का बना हुआ, ठीक है। अब देखिए देखिए विद्यार्थियों सेवेंटी सिक्स नंबर का जो प्रश्न है इसको पढ़िएगा ध्यान से। वैशाख शुक्ल तृतीया और श्रावण कृष्ण पंचमी को कौन से त्यौहार पड़ते हैं? ये फिर आपको सुमेलित करना है कि बड़ी तीज और ऋषि पंचमी, आका तीज और नाग पंचमी, छोटी तीज और बसंत पंचमी, गणगौर और रक्षाबंधन। तो वैशाख शुक्ल तृतीया को आका तीज आती है विद्यार्थियों, क्या आती है? आका तीज आती है। और वैशाख शुक्ल के अगर आपको आ गई तो श्रावण कृष्ण पंचमी को क्या मनाई जाती है? नाग पंचमी मनाई जाती है। तो इस प्रकार राइट आंसर क्या चला जाएगा? दो नंबर चला जाएगा। तो छिहत्तरवां नंबर का प्रश्न का राइट आंसर क्या जाएगा? दो नंबर। ओके, सतहत्तर नंबर का प्रश्न को देखिएगा, राजस्थान के लोकवाद्य यंत्रों के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? भपंग एवं रावण हत्ता दोनों तत्वाद्य यंत्र है, अलगोजा एवं मोरचंग दोनों फूंक वाद्य यंत्र है, ढोलक, नौबत, नगाड़ा और चंग थाप वाद्य यंत्र है और फूंक वाद्य यंत्र बांकिया एवं करण को मांगलिक अवसरों पर नहीं बजाया जाता। तो विद्यार्थियों 77 का जो राइट आंसर होगा वो फूंक वाद्य यंत्र और बांकिया एवं करण को मांगलिक अवसरों पर नहीं बजाया जाता, ये गलत है, ध्यान रखना, बाकी सब ठीक है। पटवों की हवेली कहाँ पर है? उदयपुर, जैसलमेर, जोधपुर और झुंझुनू। तो विद्यार्थियों पटवों की जो हवेली है वो जैसलमेर में है। कहाँ पर है? जैसलमेर में है। अगला प्रश्न है विद्यार्थियों, बाड़मेर प्रिंट किस नाम से जाना जाता है? बाड़मेर प्रिंट को और किस नाम से जाना जाता है? बादला, अजरक प्रिंट, फड़ और पिछवाई। तो अजरक प्रिंट बिल्कुल राइट आंसर होगा 79 का दो नंबर। अगला प्रश्न देखते हैं विद्यार्थियों कि प्रसिद्ध बेणेश्वर धाम कहाँ स्थित है? नवाटापरा गांव, देसूरी गांव और भूमगढ़ गांव और इनमें से कोई नहीं। तो नवाटापरा गांव बिल्कुल राइट आंसर जाएगा, एटी का एक नंबर राइट आंसर है, नवाटापरा डूंगरपुर। अगला फैक्टर है विद्यार्थियों, ये भी कांस्टेबल में पूछा जा चुका 2012 में, किस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि उसके निर्माण में पानी के स्थान पर घी इस्तेमाल किया गया था? श्रीनाथ जी का मंदिर नाथद्वारा, भाड़ासा जैन मंदिर बीकानेर, सावलिया जी का मंदिर चित्तौड़गढ़ और झामेश्वर महादेव उदयपुर। तो ये कहा जाता है विद्यार्थियों बाड़ा सा जो भाड़ा भांडा सा जैन मंदिर है बीकानेर में, उसके बारे में कहा जाता है। तो 81 का जो राइट आंसर जाएगा वो दो नंबर जाएगा। क्या जाएगा? दो नंबर। देखिए विद्यार्थियों, सुबटिया लोकगीत का संबंध किससे है? ग्रासिया स्त्री से, सती स्त्री से, वीरांगना स्त्री से और भील स्त्री से। तो 82 का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा भील स्त्री से। किससे जाएगा? भील स्त्री से जाएगा। अगला प्रश्न है विद्यार्थियों, मथेरण किस जिले की प्रसिद्ध लोक कला है? तो मथेरण जोधपुर की, चूरू की, बीकानेर की या उदयपुर की। तो 83 का जो राइट आंसर जाएगा विद्यार्थियों वो जाएगा बीकानेर। क्या जाएगा? बीकानेर। अगला फैक्टर है विद्यार्थियों देखिएगा, राजस्थान का खजुराहो निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? दिलवाड़ा जैन मंदिर, रणछोड़राय मंदिर को, किराड़ू जैन मंदिर और भंडदेवरा मंदिर को। तो राजस्थान का खजुराहो किसे कहा जाता है? तो 84 का जो राइट आंसर जाएगा विद्यार्थियों, किराणु जो किराड़ू जैन मंदिर है उसको कहा जाता है। आगे देखिएगा 85, करौली क्षेत्र में कैला देवी की आराधना में गाए जाने वाले गीत क्या कहलाते हैं? लांगुरिया, हिंडो, इंडोली और लावणी, लावणी। तो क्या कहलाता है विद्यार्थियों? लांगुरिया। 85 का जो राइट आंसर है वो एक नंबर। अगला प्रश्न है विद्यार्थियों, बोहरा समाज का उर्स, बोहरा समाज का उर्स कहाँ पर लगता है या कहाँ बढ़ता है? बाड़मेर में, अजमेर में, गलियाकोट में, उदयपुर में। तो इसका राइट आंसर जाएगा गलियाकोट डूंगरपुर में। कहाँ पर? गलियाकोट डूंगरपुर में। 86 हो चुका है, 87 को देखिएगा।
तेजाजी का मेला कहाँ आयोजित होता है? मेड़ता सिटी नागौर, परबतसर नागौर, देशनोक बीकानेर, गोगामेड़ी गंगानगर। तो विद्यार्थियों देशनोक बीकानेर तो करणी माता के लिए प्रसिद्ध, ये तो हो नहीं सकता। और 87 का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा परबतसर नागौर, राइट आंसर है। अगला प्रश्न है विद्यार्थियों, ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है। तिरिया तेल हमीर हट चढ़े ना दूजी बार, ये किस दुर्ग के शासन से संबंधित है विद्यार्थियों? रणथंभौर, मेहरानगढ़, चित्तौड़गढ़ या आमेर? तो विद्यार्थियों यह है रणथंभौर। किसके संबंधित है विद्यार्थियों? 88 का जो राइट आंसर जाएगा एक नंबर जाएगा। जब पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गौरी के मध्य तराइन का द्वितीय युद्ध होता है और मोहम्मद गौरी के पराजित होने के बाद जो उसका उत्तराधिकारी होता है उसका नाम होता है गोविंद चौहान। तो गोविंद चौहान विद्यार्थियों अजमेर में नहीं रहकर वो रणथंभौर में चौहान वंश की एक नई शाखा की स्थापना करता है और गोविंद चौहान के द्वारा जो रणथंभौर में चौहान वंश की स्थापना की गई थी उसी के ही एक प्रतापी शासक हुए हैं जिसका नाम था हमीरदेव चौहान। और हमीरदेव चौहान के समय ही अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था और उसमें उनकी जो रानी थी रंगदेवी और उनकी जो बेटी थी पद्मा या पद्म पद्मला, उन्होंने विद्यार्थियों जल जौहर किया था और राणा हमीर इस युद्ध में मारा गया था विद्यार्थियों। इस प्रकार वो राजस्थान का प्रथम शाखा रणथंभौर का जो शाखा हुआ था वो न केवल रणथंभौर का प्रथम शासक था बल्कि राजपूताने का प्रथम शाखा कहा जाता है उसको, जो कि 1301 में हुआ था। कब हुआ था विद्यार्थियों? 1301 में हुआ था। अलाउद्दीन खिलजी ने जब आक्रमण किया था उस समय की घटना है वो। देखेंगे जब हिस्ट्री पढ़ेंगे, जब चर्चा करेंगे उसके बारे में भी। देखिए विद्यार्थियों, भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे स्त्री पुरुष साथ मिलकर गाते हैं, सुवलिया, झोरावा, सूपना, हम सिड़ो। तो 89 का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा हम सिड़ो। क्या जाएगा? हम सिड़ो। देखो भीलों का प्रसिद्ध लोकगीत जिसे स्त्री और पुरुष साथ मिलकर गाते हैं। जब विद्यार्थी एक से अधिक हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं हम। आई का बहुवचन क्या होता है? वी होता है ना। इसी प्रकार मैं का बहुवचन क्या होता है? मैं तो एक सिंगल के लिए आता है और हम बहुवचन के लिए आ जाता है, तो हम सीड़ो, इससे भी आप इसको याद कर सकते हैं। आगे देखिएगा विद्यार्थियों, नब्बे नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? थेवा कला प्रतापगढ़, मीनाकारी जयपुरी जयपुर और अजरक प्रिंट सांगानेर और टेराकोटा शिल्प मोलेला गांव। इससे क्यों मतलब ये विद्यार्थियों देखो ऐसा ही भर्ती जिसमें मेरा सिलेक्शन हुआ था विद्यार्थियों, उसी भर्ती में पूछा गया प्रश्न है ये। आरपीएससी ऐसा ही 2016 बिल्कुल लिखा हुआ है स्पष्ट शब्दों में। तो 90 नंबर प्रश्न है विद्यार्थियों, इसका जो राइट आंसर जाएगा वो क्या जाएगा विद्यार्थियों? थेवा कला का जो संबंध है वो प्रतापगढ़ से है, बिल्कुल सोनी परिवार से है, नो डाउट राइट है। तो मीनाकारी जयपुर है, टेराकोटा जो शिल्प है विद्यार्थियों मोलेला गांव राजसमंद की फेमस है। इसके अलावा जो अजरक प्रिंट है विद्यार्थियों ये बाड़मेर की है। किसकी है? बाड़मेर की। लेकिन यहाँ पर क्या दे रखा है? सांगानेर, इसलिए आपका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा तीन नंबर। कौन सा जाएगा? तीन नंबर राइट आंसर जाएगा, क्योंकि अजरक प्रिंट सांगानेर नहीं होना चाहिए था, बाड़मेर होना चाहिए था। अब देखिए 91 नंबर का जो प्रश्न है ये भी ऐसा ही 2016 में पूछा गया प्रश्न है।
निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर गुर्जर प्रतिहार वास्तु शैली का नहीं है? मतलब देखो एग्जाम में कितना खतरनाक घुमाते हैं। आप समझते हो गुर्जर प्रतिहार वास्तु शैली का उदाहरण है, वो नहीं है, नहीं के बारे में पूछा गया है, नहीं नहीं के बारे में। देखिएगा विद्यार्थियों, किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर, ओसिया का सूर्य मंदिर, गोट मांगलोद का दधी माता दधिमती मंदिर और चार चौमा का शिव मंदिर। तो विद्यार्थियों 91 का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा चार नंबर। चार चौमा का जो शिव मंदिर है वो नहीं है, ध्यान रखना, बाकी सारे हैं। किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर हो, चाहे ओसिया का सूर्य मंदिर हो, गोट मांगलोद का जो दधी माता का मंदिर है उसकी बात की जाए। ये भी विद्यार्थियों ऐसा ही 2016 में पूछा गया प्रश्न है। नृत्य शैली जो ग्रासिया जनजाति से संबंधित नहीं है, वालर, मांदल, गौरी या लूर। तो 92 का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा तीन, गौरी नहीं है विद्यार्थी, गौरी भीलों से संबंधित है, ठीक है। बल्कि यहाँ पूछा जा रहा है गरासिया जनजाति से संबंधित, इनके बारे में पूछा जा रहा है कि नहीं है, तो ये गौरी नहीं है, बाकी वालर, मांदल, लूर ये सब गरासिया जनजाति से संबंधित नृत्य की शैलियाँ हैं। 93 नंबर का जो प्रश्न है वो है स्वर्ण नगरी हॉल किस जैन मंदिर का भाग है? नसिया मंदिर जो कि अजमेर में है, रणकपुर मंदिर रणकपुर पाली में है, दिलवाड़ा मंदिर आबू सिरोही में है और नाकोड़ा मंदिर जो बाड़मेर में है, वो स्वर्ण नगरी हॉल किस मंदिर का भाग है विद्यार्थियों? तो 93 नंबर का जो प्रश्न है विद्यार्थियों, उसका जो राइट आंसर है वो क्या है? नसिया का जो मंदिर है, नसिया जैन मंदिर अजमेर में है विद्यार्थियों, इसको लाल मंदिर के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, भीलों द्वारा विवाह के अवसर पर किया जाने वाला नृत्य क्या कहलाता है? गौरी, गैर, नेजा या हाथीमना। तो 94 का जो राइट आंसर जाएगा विद्यार्थियों वो जाएगा हाथीमना, ये राइट आंसर है इसका। अगला प्रश्न देखिएगा, राजस्थान में त्योहारों का आगमन किस त्यौहार से माना जाता है? बैसाख तीज को, श्रावण तीज को, भाद्रपद तीज को और ज्येष्ठ तीज को। तो 95 का जो राइट आंसर जाएगा वो दो, श्रावण तीज को माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, थेवा कला के लिए प्रसिद्ध परिवार कौन सा है? सुतार परिवार, शेखावत परिवार, गहलोत परिवार और सोनी परिवार। मैंने कहा ना प्रतापगढ़ में सेवा, थेवा कला प्रसिद्ध है, उसका सोनी परिवार राइट आंसर जाएगा। तो 96 का जो राइट आंसर जाएगा फोर नंबर जाएगा विद्यार्थियों, क्या जाएगा? फोर नंबर। आगे देखिएगा, राजस्थान में ब्लू पोट्री का सर्वाधिक विकास किसके शासनकाल में हुआ था? सवाई जयसिंह, मान सिंह फर्स्ट, राम सिंह और प्रताप सिंह। ये भी ऐसा ही 2011 में पूछा गया प्रश्न है। तो 97 का राइट आंसर जाएगा विद्यार्थियों राम सिंह के काल में। राम सिंह के शासनकाल में ब्लू पोट्री का सर्वाधिक विकास हुआ था विद्यार्थियों। अगला फैक्ट है विद्यार्थियों, अगला जो प्रश्न है ये भी अच्छा, मुहर्रम के अवसर पर प्रयोग में लिए जाने वाला प्रसिद्ध वाद्य यंत्र कौन सा है? नगाड़ा, तासा, मांदल या मंजीरा। तो इसका जो राइट आंसर जाएगा 98 का टू नंबर बी।
नेक्स्ट देखते हैं विद्यार्थियों, गेर नृत्य किस त्यौहार पर किया जाता है? दीपावली पर, होली पर, मकर संक्रांति पर या रक्षाबंधन पर? तो 99 का राइट आंसर जाएगा होली के अवसर पर यह किया जाता है। अगला देखिएगा विद्यार्थियों, केला देवी का विश्व प्रसिद्ध मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? सवाई माधोपुर में, करौली में, अलवर में, भरतपुर में। तो ये विद्यार्थियों करौली में है और यहाँ पर जो नृत्य किया जाता है उस नृत्य का नाम क्या है? लांगुरिया नृत्य करते हुए भक्तजन आते हैं विद्यार्थियों। तो हंड्रेड नंबर जो पर्सन है इसका राइट आंसर क्या होगा? दो नंबर होगा। अगला जो पर्सन है विद्यार्थियों उसके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे, नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। Thank you मित्रों। जो अगले जो भी पर्सन आ रहे हैं उसके ऊपर हम चर्चा कब करेंगे? नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे, तो आप वेट कीजिएगा नेक्स्ट वीडियो का। और अभी तक आपने इससे पहले कि हमारे वस्तुनिष्ठ पर्सन नहीं देखे राजस्थान हिस्ट्री एंड कल्चर के, तो उनको देख लीजिए। और साथ ही में इंडियन हिस्ट्री की अलग से प्रश्नोत्तरी चल रही है, उसकी प्लेलिस्ट अलग से क्रिएट कर रखी है, आप उन सभी ऑब्जेक्ट टाइप प्रश्नों को करके देख सकते हैं कि हिस्ट्री में किस टाइप के प्रश्न बनते हैं। और ये ज़्यादातर जितने भी प्रश्न लिए गए हैं किसी न किसी गत प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं। Thank you मित्रों।